कल ही सरकार ने इस दिशा में एक और बड़ा फैसला लिया है और ये फैसला मेरा आज का बारहवां ऐलान है, बारहवीं घोषणा है, बारहवीं दीपावली गिफ्ट है। सरकार ने कंपनी अधिनियम में बहुत बड़ा बदलाव कर एमएसएमईज को कानूनी जटिलताओं से राहत दी है। भाइयों और बहनों, कंपनी अधिनियम में अब तक ऐसे प्रावधान थे, उससे जुड़े ऐसे कानून थे जिनकी वजह से छोटी-छोटी मामूली गलतियों का, अनजाने में हुई गलतियां उल्लंघन से आप लोगों पर आपको क्रिमिनल माना जाता था, गुनहगार मान लिया जाता था। इन छोटी-छोटी गलतियों की वजह से कई बार व्यापारियों के लिए जेल तक जाने की नौबत आ जाती थी। उसके लिए तो इज्जत ही सब कुछ होती है। वो बेचारा बाद में कुछ करने लायक रहता ही नहीं, मन से टूट जाता है। छोटी-छोटी भूल सुधारने के लिए आपको कोर्ट कचहरी के चक्कर काटने पड़ते थे। इस सब में आपका कीमती समय और पैसा दोनों व्यर्थ तो होता ही था, आपके मान सम्मान को भी गहरी ठेस पहुंचती थी। लघु और मध्यम उद्योगों को तो इसकी वजह से बहुत ज्यादा परेशानी होती थी। मुझे आप सभी को ये बताते हुए खुशी हो रही है, इन परेशानियों से मुक्ति दिलाने के लिए सरकार ने एक अध्यादेश ला करके आई है। अध्यादेश हमने जारी कर दिया है। अब तक जो नियम चल रहे थे, जो प्रणाली थी, वो सरकार ने बदल दी है। अब आपको छोटी-छोटी गलतियों को सुधारने के लिए कोर्ट नहीं जाना पड़ेगा। अब अनजाने में हुए छोटे उल्लंघन के लिए आप संबंधित विभाग में जाकर कुछ आसान प्रक्रियाओं के माध्यम से उन सारी गलतियों को सुधार सकते हैं। इसका एक और फायदा ये होगा कि 60% से अधिक केस जो अलग-अलग विशेष अदालतों में चल रहे हैं, वो सभी अब उधर से बाहर निकल जाएंगे।
मुझे बताया गया है कि ऐसे केसों की संख्या हजारों में नहीं, लाखों में है। इस वजह से NCLT, national company law tribunal के कई केस भी रीजनल डायरेक्टर्स के अधिकार में चले जाएंगे। ऐसा होने पर केसों की सुनवाई में और तेजी आएगी। भाइयों और बहनों, सरकार ने छोटे उद्योगों और एक व्यक्ति के अधिकार वाली कंपनी को भी राहत दी है। कई विषयों पर पहले जो भी पेनल्टी लागू होती थी उसे भी घटाकर अब आधा कर दिया गया है।